आपका हमारे चैनल पर स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि जनरली शादी के बाद लड़कियों का वजन जो है वो बढ़की हो जाता है कभी आपने सोचा है शादी के पहले है लड़की अपने आपको स्लिम ट्रिम देखने के लिए हर तरह की उपाय करती है कि उसका वजन नहीं बढ़े अक्तर आपने सुना होगा कि शादी हो जाने के बाद लड़कियों का वजन बढ़ने लगता है कभी आपने इसका वज़न सोच है पहला वजन है डाइट डाइट में बदलाओ शादी के बाद पती के साथ रहकर हम बाहर का खाना ज़्यादा पसंद करते है इसके साथ ही आपसी बाचीत के उदलान भी हम कुछ ना कुछ खाते रहते है नहीं नहीं जब लड़की बया के जाती है दूसरे के गर तो उसकी खातिदारी को जादा ही होती है कि ज़रा बहु को दूख तकलीफ नहीं होना चीए तो डाइट में थोगा सब बदलाओ आ जाता है शादी के बाद कपल हनिमून पर चला जाता है और वहां जाकर बाहर कर खाना करते है यही हमारे मुटापे का करण है एक करण डाइट में आयन बदलाओं से हमारे शरी में कैल्सियम और विटैमिन्स बी की कमी हो जाती है एनरजी की कमी से बार-बार खाने का मन करता है जिससे वजन बढ़ता है दूसर रिजन है आधतों में बदलाओं शादी के पहले हम अपने खाने पर विशेच थ्यान नहीं दे पाते महत्वपुर्ण पलों को एक दूसरे के साथ रहे कर बिताते हैं जिस्तों घर के मुकाबले बाहर का खाना जादा पसंद करते हैं मुटापे का दूसरा कारण दुल्हन अगर घर पे खाना बनाती है तो अच्छे-च्छे नए-नए पकवान बनाती है ताकि लोग उनके गुनों का बखान करें अब वहाँ पे कैलरी की जो मात्रा है वो बढ़ जाती है जो वजन बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण कारण है फिर लड़कियों की गतिवी दियों में परविर्टन हो जाता है शादी के बाद अकषर पती-पत्नी अपने प्यार बड़े लंगों को एक दूसे के साथ रहकर बिधाना चाहते है जो हर कर साथ-साथ रहते हैं हाँ तकी टी-वी देखने पर भी एक दूसरे के साथ रहकर खाते रहना पसंद करतें जो मुटापे का दूसरा कारण है फिर एक मेजर प्रॉब्लम है हर्मोनल परिवर्तन जब लड़की शादी शुदा जीवनें प्रिवेस करती है तो वो कई तरह के एमोशनल और हर्मोनल बदलाव भी आते है संभूक के दौरान शारीक परिवर्तन भी शरीरी में होने लगते है और शादी को कुशाल बनाने के लिए सेक्सल लाइफ में एक्टिव होना भी वजन बढ़ाने में जम्मेदार होता है महिलाएं जैसे प्यार करती है उसके साथ रिलेशन्शिप करने से उनकी कमर की चोड़ाई को बढ़ने में प्रभावी होता है और संभूक के बाद भूग भी बढ़ने लगती है और इसके अलाबा आप अपने आप के सुरच्छित रखने के लिए फिर गर्मने रोदो गोलियां का भी इस्तमाल करने लगती हैं आपके शरी के मुटापिय का कार्ड बनती है कहीं ने कहीं थोड़ा सा आलस्पन भी आ जाता है शादी के पहले जब लड़कियां सिंगल रहती है तो कुछ नो कुछ इक्स्ट्रा काम करती रहती है पर शादी हो जाने के बाद उनका पूरा समय अपने पती के इंतिजार में बीखता है और शरी थोड़ा सा आलसी हो जाता है प्रेग्नेंसी एक बहुत सारा बड़ा कारण है शादी के कुछ समय बाद ही कपल्स फैमिली प्लैनिंग के बारे में सोच लेते है प्रेग्नेंसी के बाद लड़कियों का वजन बढ़ चाता है और बाद में लड़कियां अपने शरी की तरह अपना ध्यान नहीं दे पाती है फिर स्ट्रेस शादी के बाद लड़की के जिन बहुत बदला हुआता है लड़की पर कई तरह के जमेदारी आती है जिससे स्ट्रेस बढ़ता है स्ट्रेस बढ़ने से भूख ज़्यादा लगती है और वचन बढ़ता है फिर जम्मेदारी घर के साथ साथ जब बच्चों के जम्मेदारी भी आ जाती है जिससे खाने का कोई निश्चर समय नहीं होता है तो पूरा का पूरा बलावाना शुरू हो जाता है खाने में सिंतुष्टी नहीं होने पर भूख जादा लगती तो इतने सारे फैक्टर हैं जो शादी के बाद लड़की का ओजन आउटमेटिक बढ़ा देता है तो धन्यवाद आपका हमारी चैनल पर स्वागत है आप हमारी चैनल पर सबस्क्राइब करें और अपने कमेंट दीश धन्यवाद